अहमेद बाग में तीन बदमाशों द्वारा करना पेंट के स्वामी की यहां दिन दहारे तमंचे की नौक पर लाखों की लूट ने पुलिस परशासन को खुली चुनौती दे दी है वहीं बदमाशों ने CCTV और DVR भी तोड़ दिया और मोबाइल जिसमें CCTV फोटेज आ सकते थे वह भी साथ ले गए लूट के वक्त पृत्वी पाल घर पर अकेले बताये जाते हैं और उनकी पतने गुरूद्वारे गई हुई बताई गई गौर तलब है कि पृत्वी पाल सिंग सहारनपूर कलब के सदस्य भी हैं पुलिस के वरिश अधिकारी और फोरेंसिक टीम मोगे पर पहुंची घटना को लेकर शेश सरवासियों में शेश व्याप्त है पर अधर स्वासिकी य gusta मोडेन देघने लगे फिर उदर अधर अधर देखने लगे फिर अंकल-जी को भी ख़ल दखे था फिर अंक भी सोने का त्यमिरन का अटकतलि म सबस्गितर पहुर नासे मुवाइल डाइउ- एक ने掰掰 उनुक्त कर दियुक्र झाऊ कुछी है आम सुद्वा नह Dom Hai केंवाइल युद्वाइल जमा एनकल करेंचा है और युद्वाइल टोड़ने गील वेखान के समान मुवाइल भी सब्सक्राइब करें सारे तीन-चार बजे की बात है कुछ लोगों ने कुछ बदमाचों ने से घंटी बजाई सर्वेंट ने जब दरवाजा खोला तो दो बदमाच अंदर आए कहे कि हम सी वी आई कि हैं इसके बाद उनको गन पॉइंट पर लेकर उनके जो भी कैस थे आफिस में करीव एक लगवाग बता रहे हैं पिर आलमारी बदमाच के बारे में दो बता रहे हैं दो बदमाच ते और बहाना बना के आये हैं और आते ही उनको उनसे काया जो भी तुम्हारे पास कहा सब पैसा रखे हो पैसा दिखाओ उसके बाद उनको उनके आफिस में ले गए हैं और उहां पर जो भी उनके पास पैसा उस समय था डार में बता रेकरीब एक लाग के लम सब दे दिया था बाकि अलमारी में से भी समाल ले गए है उसको देख के बता पाएंगे और जैसे इस उचना मिली पुलिस मम के पहुंची है और सिगरता से इसमें कारवाई हो रही है बहुत जल्दी इस घटना का नारौर होगा बिल्कुल चनोती पुर घटना है और इसको बहुत जल्दी ही खुला से हुआ इधार एक दू घटना जो भी वेति सब खुली खुली थी कोई गैंग जरूर बाहर आया होगा हम जल्दी से इसको परकाग करेंगा